Hello दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल Anam Logic में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा vlookup के बारे में कि excel में बहुत सारे फॉर्मूले से उसमें एक है vlookup. Vlookup किस तरीके से होता है, उसका इस्तेमाल किस तरीके से किया जाता है और वो हमें ऑफिस में किस तरीके से यूज़ होता है और किस तरीके से काम आता है। ठीक है, तो मैं आपको अगर मेरे चैनल में नए हैं दोस्तों तो मेरे चैनल को सबसे पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और दोस्तों मैंने excel से रिलेटेड यानी excel में जितने भी फॉर्मूले से उससे रिलेटेड मैंने एक प्लेलिस्ट तैयार की है। कॉन्करेंट formula हो गया, प्रॉपर formula हो गया, एच लुकअप हो गया और जितने भी फॉर्मूले से उसकी एक प्लेलिस्ट बनाई है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है, वहाँ पे भी जाके आप देख सकते हो और मेरे प्लेलिस्ट में भी जाके आप देख सकते हो। तो दोस्तों vlookup के बारे में जानना है तो इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आपको vlookup के बारे में सारी की सारी जानकारी एकदम डिटेल में और अच्छी तरह आपको मिल जाए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मैं चलते हैं मेरे स्क्रीन की तरफ और वहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि vlookup किस तरीके से एकदम शॉर्टकट तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप vlookup का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि दोस्तों मैं अभी शीट पे आया हूँ और vlookup समझाने के लिए आपको कि vlookup किस तरीके से और किस तरीके से आपको यूज़ करना है और वो हमको किस तरीके से बेनिफिट पहुंचाता है और किस तरीके से उसका शॉर्टकट तरीका क्या है और आप किस तरीके से और कितनी अच्छी तरीके से आपको इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे देखिए अभी मैंने दो शीट बनाई है, 2019 की और 2020 की। ठीक है, 2019 में हमारे पास जो प्रोडक्ट थे apple, mango, banana, grapes, orange, pineapple, corn, cucumber, tomato. ठीक है, उसकी क्वांटिटी 2019 में 20 थी, 19 थी, 30 थी, 50, 48। ठीक है, ऑरेंज की 48 थी, ग्रेप्स की 50 थी और बनाना की 30 थी और मैंगो की 19 थी और एप्पल की 20 थी। ठीक है, अब 2020 में हमारे पास जो क्वांटिटी है, ठीक है, वो एप्पल की क्वांटिटी 2020 में 20 है और दो 2020 में मैंगो की जो क्वांटिटी है वो 65 है और बनाना की जो क्वांटिटी है वो 73 है। ठीक है, अब हमें ये पता करना है कि आप जैसे कि अभी मेरे पास तो चौदह या पंद्रह प्रोडक्ट है, लेकिन आपके पास हज़ार प्रोडक्ट हो और हज़ार प्रोडक्ट में आपको पता करना है कि 2020 में तो इतनी क्वांटिटी आई है, अभी आपको पता करना है कि 2019 में हमारे पास कितनी क्वांटिटी थी। ठीक है, उसके लिए हमको vlookup लगाते हैं। ठीक है, हमको पता करना होता है कि पहले वाली शीट में कितनी क्वांटिटी होती है या इसके पहले वाले साल में कितनी क्वांटिटी होती है, या तो हमारे पास नई स्टॉक आते हैं, मतलब बहुत सारे स्टॉक्स आते हैं, यानी पुराने वाले स्टॉक्स में हमारे पास कितने स्टॉक्स पड़े हैं। ठीक है, ये सब के लिए vlookup का काम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और महत्व होता है। मैं तो आपको ये तरीका समझा रहा हूँ, मैं तो ईयर्स के हिसाब से समझा रहा हूँ। अगर आपके पास अगले महीने का स्टॉक भी आया हो तो वो भी किस तरीके से निकालते हैं वो मैं बताता हूँ। देखिए अभी vlookup करने का कैसा तरीका है। देखिए vlookup सिंपल है, ज़्यादा आपको कुछ करना नहीं है, इक्वल टू करना है, ठीक है, ये is equal to करना है, फिर vlookup डालना है। vlookup डालने के बाद आपको टैब का बटन दबाना है। टैब का बटन जैसे ही दबाते होता है ना तो ये कॉलम खुद ब खुद मतलब कि ब्रैकेट खुद ब खुद बन के आ जाता है। फिर सिंपल से आपको एरो करना है और एप्पल के ऊपर जाना है, ठीक है, यहाँ पे कॉलम में जाना है, ठीक है। यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि एप्पल हो, कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको ये पहला जो वो, वो जो पहला कोई भी चीज़ आता है ना उसको सिलेक्ट करना है, उसके बाद कॉमा लगा देना है, ठीक है। कॉमा लगा देने के बाद आपको दूसरी, जैसे कि 2019 की जो शीट है, अपने को 2019 का पता करना है, ठीक है, तो 2019 की शीट पे हमको सिंपल सा आ जाना है। उसके बाद आपको ये पूरा कॉलम सेलेक्ट सेलेक्ट करना है, जैसे कि ये पूरी रो को सिलेक्ट करना है, यानी ये रो के अंदर अगर एप्पल होगा तो वो एप्पल की क्वांटिटीज खुद ब खुद सिलेक्ट कर लेगा, ठीक है। फिर उसके बाद ये रो को सिलेक्ट करने के बाद है ना, अभी क्वांटिटी अपने को पता करने का है। अभी ये एक रो हो गया, फिर उसके बाद आपको क्वांटिटी का रो भी क्या करना है, सिलेक्ट करना है, यानी कि आपको दो रो सिलेक्ट करना है, ठीक है। एक प्रोडक्ट का रो सिलेक्ट करना है, एक क्वांटिटी का रो सिलेक्ट करना है, ठीक है। फिर उसके बाद कॉमा डालना है। कॉमा डालने के बाद हमने कितनी रो सिलेक्ट की थी, अगर हमने एक रो सिलेक्ट करेगी तो हमको यहाँ पे एक डालना है, अगर हमने दो रो सिलेक्ट करेगी तो हमको यहाँ पे दो डालना है। अब हमको यहाँ पे दो डालना है क्योंकि हमने पहली रो और दूसरी रो, दो रो हमने सिलेक्ट करी है, ठीक है। उसके बाद कॉमा डालना है, ठीक है। उसके बाद ज़ीरो डाल के उसको क्या करना है, कॉलम को सिंपल सा बंद करना है, ब्रैकेट को सिंपल सा बंद करके ये नंबर के पास जो इंटर होता है ना बाजू में, उसके ऊपर हमको इंटर मार देना है। यानी कि क्या होता है कि सिंपल सी बात है कि यहाँ पे क्या है, यानी 2020 में जो एप्पल की क्वांटिटी थी वो 20 थी और 2019 में भी क्या थी, 20 ही थी, ठीक है। तो इससे हमको पता चल जाता है कि 2020 में भी उतनी क्वांटिटी आई है जितनी 2019 में आई थी, ठीक है। अब सिंपल से क्या करना है, ये फॉर्मूले को हमको क्या करना है, नीचे आना है लास्ट में और सीधा कंट्रोल डी कर देना है। तो हमको यहाँ पे पता चल जाएगा कि मैंगो की क्वांटिटी 2020 में कितनी 65 है, जबकि 2019 में मैंगो की क्वांटिटी थी सिर्फ 19, ठीक है। और बनाने की क्वांटिटी 2020 में 73 थी, लेकिन 2019 में हमारे पास कितना था, 30 था, ठीक है। यानी 2020 में ये ज़्यादा आई है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे सिंपल सा आप एक और formula लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे is equal to करना है बराबर, फिर वापस से is equal to करना है, यहाँ पे पता चल जाएगा। यानी दोनों क्वांटिटी अगर सेम होएगी तो यहाँ पे ट्रू आ जाएगा और दोनों क्वांटिटी क्वांटिटी अगर गलत रहेगी तो यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा, ठीक है। और एक formula आप ये भी लगा सकते हो कि is equal to करना है, ये माइनस ये कर देना है, ठीक है। यानी कि ज़ीरो आया मतलब कि जितना हमारे पास ए, मतलब कि एप्पल की क्वांटिटी 2020 में बीसी थी और 2019 में भी क्या थी, बीसी है, तो यहाँ पे क्या आया, ज़ीरो आ गया। ये फॉर्मूले को भी अगर हम कंट्रोल डी कर देते हैं तो यहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमको ये पता चल रहा है कि 2020 में 65 क्वांटिटी हमारे पास 2019 के मुकाबले 2020 में 46 हमारे पास ज़्यादा आया है, ठीक है। और ये माइनस में आया, इसका मतलब ये होता है कि 17 जो 2020 में थी हमारे, मतलब दो जो 2019 में था और आज 17 घट के 33 हमारे पास 2020 में ग्रैप्स 17 माइनस में आया है हमारे पास, ठीक है।
प्लस में आया मतलब आठ ज़्यादा आया है, ठीक है, और माइनस में आया मतलब हमारे पास इतनी क्वांटिटी हमारे पास 2020 में कम आई है, ठीक है। अब समझ में आ गया कि vlookup से हमको क्या पता चलता है और vlookup मारने से हमको किस तरीके से फ़ायदा होता है, ठीक है। अब मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह समझ में आ गया रहेगा। दोस्तों मैंने प्लेलिस्ट भी बनाई है, उस पर भी जाके देखिए, excel से रिलेटेड सारे फॉर्मूलेस वहाँ पे मैंने रख लिए हैं, रख दिए हैं। तो आप प्लेलिस्ट भी जाके देखिए, वहाँ पे आपको कॉन्कोनेट करके भी formula है, वो भी बहुत अच्छा formula है, वो भी देखिए, vlookup देखिए, और एच लुकअप के बारे में भी मैंने बताई है, वो भी जाके देखिए। तो इस हिसाब से आपको एम आई एस में बहुत ज़्यादा आसानी पड़ जाएगी, ठीक है दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये वीडियो आपके काम का रहा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है। मैं मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.